दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप होल्डिंग में कोई शेयर्स लेके बैठे हैं तो उससे एग्जिट कैसे करें या फिर उसे सेल कैसे करें, किस तरीके से आपको होल्डिंग वाले शेयर सेल करने होते हैं, इसकी पूरी प्रोसीजर मैं बताने वाला हूं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, स्टॉक्स का सेक्शन हमने ओपन कर दिया है Paytm Money में और पोर्टफोलियो समरी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब आप यहीं से पोर्टफोलियो में जा सकते हो, ये जो छोटा एरो दिखाया है वहाँ से, या फिर आप ये पोर्टफोलियो सेक्शन के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो। फिलहाल तो हम पोर्टफोलियो सेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पे नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये की मुझे इन्वेस्ट मैंने इन्वेस्टमेंट की है। कोटक बैंक के पाँच स्टॉक मैंने यहाँ पे बाई किए हैं और मुझे लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास, ये one point twenty nine percent के आसपास प्रॉफिट हो रहा है। कुछ एक सौ तेईस, एक सौ बीस, एक सौ तेईस रुपये के आसपास प्रॉफिट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब मुझे क्या करना है, इसको बुक करना है, यानी कि ये शेयर्स जो है मुझे सेल करने हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, जो कोटक बैंक लिखा हुआ है इसके ऊपर मुझे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक विंडो ओपन हो जाती है जहाँ पे सेल और बाय के ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर आपको यही स्टॉक, सेम स्टॉक और ज़्यादा ऐड करने हैं तो आप यहाँ पे बाय मोर का बटन दबा सकते हो, लेकिन अगर आपको सिंपली एग्जिट करना है, सेल करने हैं होल्डिंग के स्टॉक, तो सेल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम सेल के ऊपर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक्सचेंज के बारे में पूछा जाएगा कि कौन सी बेस्ट प्राइस आपको एक्सचेंज से मिल रही है, वहाँ पे आप बेच सकते हो। नॉर्मली मैं यहाँ पे एनएसई सिलेक्ट करता हूँ, आप बीएसई भी सिलेक्ट कर सकते हो, कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। तो एनएसई हमने सिलेक्ट कर दिया। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे फ्रॉम पोर्टफोलियो सिलेक्ट होना चाहिए, क्योंकि अगर आप ट्रेड सिलेक्ट करते हो तो आप यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग करोगे, तो ये सेल नहीं होगा आपका जो होल्डिंग में पड़ा हुआ है। तो आपको होल्डिंग ही सिलेक्ट करना है। यहाँ पे होल्डिंग सिलेक्ट करने के बाद आपको जितनी क्वांटिटी बेचनी है, अगर आपके पास 10 क्वांटिटी है और उसमें से 5 आप क्वांटिटी सेल करना चाहते हो तो आप वो क्वांटिटी एंटर कर सकते हो, लेकिन आपके पास जितनी क्वांटिटी है उससे ज़्यादा क्वांटिटी आप यहाँ पे एंटर नहीं कर सकते। तो मेरे पास यहाँ पे फिलहाल 5 क्वांटिटी है, तो 5 के 5 स्टॉक मैं यहाँ पे बेचना चाहूँगा। अब उसके बाद आपको यहाँ पे एट मार्केट आता है। अगर मुझे करंट मार्केट के ऊपर बेचना है तो मैं यहाँ पे मार्केट सिलेक्ट करूंगा, अगर मुझे उससे ज़्यादा प्राइस चाहिए तो मैं यहाँ पे कस्टम प्राइस सिलेक्ट करूंगा। तो कस्टम प्राइस सिलेक्ट करने के बाद क्या होगा, मुझे मान लीजिए मुझे ये 1936 पे बेचना है, तो क्या हो जाएगा, मैं मेरी यहाँ पे ऑर्डर प्लेस हो जाएगी 1936 की, क्योंकि मुझे करंट मार्केट से ज़्यादा प्राइस पे ये स्टॉक जो है वो बेचना है। तो मैं यहाँ पे 1936 सिलेक्ट करूंगा। पोटेंशियल प्रॉफिट मुझे यहाँ पे दिखाई देगा एक सौ उनतीस रुपये अट्ठानवे पैसे का मुझे प्रॉफिट होगा अगर मैं 1936 के ऊपर बेच देता हूँ तो। अब आपको क्या करना है, स्वाइप टू सेल के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको टी पिन पूछा जाएगा। अब ये टी पिन जो होता है वो आप अकाउंट ओपन करने के टाइम पे ही आपको मिल जाता है, या फिर आपको याद नहीं है, आप भूल गए हो टी पिन, तो आप यहीं से जनरेट कर सकते हो। लेकिन मुझे मेरा टी पिन याद है तो मैं verify using T P T PIN करूँगा। सिलेक्ट होल्डिंग्स फॉर ऑथोराइजेशन आपको सिलेक्ट यहाँ पे करना होता है और वेरीफाई यूजिंग टी पिन करना होता है। अब ये टी पिन आपको जो होता है होल्डिंग वाले जो स्टॉक होते हैं उस वक्त ही एंटर करना होता है। और अगर आप दिन में पहली बार इसे यूज़ कर रहे हो, वन टाइम यूज़ कर रहे हो डे में, पूरे दिन में एक बार यूज़ कर रहे हो, तो बाद में आपको टी पिन एंटर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। पहला जो स्टॉक होता है आपका दिन का, वो अगर आप बेच रहे हो तभी आपको टी पिन एंटर करना होता है। पूरे दिन में आप उसके बाद में कितने भी होल्डिंग वाले स्टॉक बेचो तो आपको टी पिन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब जो टी पिन आपको अकाउंट ओपन करने के टाइम मिलता है वही टी पिन आप हर एक स्टॉक के लिए यूज कर सकते हो, या फिर आप नया टी पिन अगर जनरेट करते हो तो उसी एक टी पिन से आप जिंदगी भर के जिंदगी भर के लिए, मतलब आप जितने भी स्टॉक बेचना चाहते हो उसी एक टी पिन की मदद से आप बेच सकते हो। याद नहीं है तो नया टी पिन यहाँ पे आप जनरेट कर सकते हो। मुझे तो याद है, इसकी वजह से मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये सिलेक्ट करूँगा और वेरीफाई यूजिंग टी पिन करने वाला हूँ। तो वेरीफाई यूजिंग टी पिन करने के बाद नेक्स्ट CDSL authorisation के पेज के ऊपर आप चले जाते हो। यहाँ पे आपको टी पिन जो होता है वो एंटर करना होता है। टी पिन मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया है। अगर पिछली वाली स्टेप के ऊपर आप भूल जाते हैं या फिर टी पिन नहीं जनरेट कर पाते तो इसी पेज के ऊपर भी जनरेट करने का मौका आपको मिल जाता है। तो हर एक पेज के ऊपर आपको एक मौका दिया जाता है कि आप टी पिन अगर भूल गए हो तो जनरेट उसे कर सकते हो। अब उसको क्या करना है, आपको वेरीफाई करना है। वेरीफाई के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर है उसके ऊपर आपको एक ओटीपी रिसीव होता है। अब ये ओटीपी यहाँ पे एंटर करे बगैर आपके स्टॉक जो है, जो कि यहाँ पे दिए गए हैं, वो सेल नहीं होंगे। तो ओटीपी एंटर करना मैंडेटरी है। ओटीपी आने के बाद ही, एंटर करने के बाद ही आप जो स्टॉक है वो बेच सकते हैं। अब मैं यहाँ पे ओटीपी आ गया है जो एंटर मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। ओटीपी हमें मिल गया है। अब हम वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे। वेरीफाई जैसे ही करते हैं आपका जो ऑथोराइजेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और यहाँ पे आप फिर आपकी जो ऑर्डर है एंटर कर सकते हो। अभी प्राइस थोड़ा सा नीचे आया है तो मैं फिर से एक बार यहाँ पे प्राइस चेंज करूँगा और 34 यहाँ पे कर दूंगा और उसको कंफर्म कर दूंगा। जैसे ही मैं यहाँ पे कंफर्म करूँगा ऑर्डर सबमिट हो गया है। आप यहीं से व्यू कर सकते हो। अब आप यहाँ पे देख सकते हो पेंडिंग ऑर्डर में हमारा कोटक बैंक का डिलीवरी के जो 5 शेयर है उन्नीस सौ चौंतीस रुपये पे ऑर्डर पेंडिंग हो गया है। जैसे ही ये 1934 पहुंचता है स्टॉक, मेरा स्टॉक ये सेल हो जाएगा और मेरा जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे बुक हो जाएगा। अब जो प्रॉफिट दिखाई दे रहा है उसमें से टैक्स कट होगा और दूसरे दिन मेरे अकाउंट में जो भी ब्रोकरेज कट होके आ जाएगा। उसी दिन अगर आप सेल करते हो तो 80% अमाउंट आपके पोर्टफोलियो में आ जाता है, बाकी का जो 20% होता है वो नेक्स्ट डे आपको मिल जाता है। तो तुरंत आपको पूरा प्रॉफिट यहाँ पे या फिर पूरा कैपिटल यहाँ पे नहीं दिखाई देगा।
दूसरे दिन 20% जो होता है वो आपके अकाउंट में दिखाई देता है। फिर आपको उसको 2 या 3 दिन बाद आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो। सो ये प्रोसीजर आपको फॉलो करना है अगर आपको होल्डिंग के स्टॉक बेचने हैं तो। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिएगा। आपके जो भी डाउट्स है वो आप कमेंट में नीचे पूछ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।